नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर, सभी प्यारे मित्रों का अभिनंदन, स्वागत है दोस्तों। बात करेंगे दोस्तों maths के मापन प्रणाली का आज चैप्टर बात करेंगे, प्रैक्टिस सेट नंबर 16 है। आपको पता है मापन प्रणाली से एक दो प्रश्न जरूर आता है, तो यह कंसेप्ट, यह क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। सिंपल क्वेश्चन भी रहेंगे, हार्ड क्वेश्चन भी रहेंगे, जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं वो भी क्वेश्चन रहेंगे और संभावित प्रश्न भी रहेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सभी प्यारे मित्रों का welcome, अभिनंदन है jaiswal coaching center पर। टीचर्स फैमिली, our family, शिक्षकों के परिवार, पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। चलिए पहला प्रश्न है कि वर्ग किलोमीटर में कितने हेक्टेयर होते हैं? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, एक वर्ग किलोमीटर में कितने हेक्टेयर होते हैं। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। दोस्तों एक हेक्टेयर बराबर जीरो पॉइंट जीरो वन वर्ग किलोमीटर होता है, किलोमीटर वर्ग जीरो पॉइंट जीरो वन वर्ग किलोमीटर होता है। अर्थात एक वर्ग किलोमीटर में कितने हेक्टेयर हो जाएंगे? 100 हेक्टेयर हो जाएंगे। एक हेक्टेयर बराबर जीरो दशमलव जीरो एक वर्ग किलोमीटर होता है, तो एक वर्ग किलोमीटर या एक वर्ग बराबर क्या आ जाएगा? 100 हेक्टेयर आ जाएगा। अर्थात दोस्तों हमारा तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। दूसरा प्रश्न है कि 3 ग्राम 5 डेसीग्राम तथा 7 सेंटीग्राम को मिलीग्राम में बदलिए। ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर maths को आप लोग गले लगाएंगे, maths से आप लोग प्यार करेंगे, तो आप लोग को जो सपना है 30 ऑफ 30 लाने का, वो ज़रूर पूरा होगा और जायसवाल सर के साथ जरूर पूरा होगा। जायसवाल सर आपको वादा दिलाते हैं। हर एक क्वेश्चन दोस्तों अटेंड करें, मेहनत करें, प्रैक्टिस करें, क्योंकि यही वो समय है जब आप मेहनत करते हैं और यही मेहनत आपको सिलेक्शन दिलाएगा। आप अपने लिए दोस्तों कीजिए। 3 ग्राम की बात करें, ध्यानपूर्वक देखिए, 3 ग्राम मिलीग्राम में बदलना है तो पहली बात तो 1 ग्राम में कितने मिलीग्राम होते हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। सभी लोग कमेंट करेंगे 1000 होता है, तो क्या करेंगे, 3 गुणे 1000 कर देंगे। फिर इसके बाद 5 डेसीग्राम मतलब प्लस 5 गुणे 100 करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि 1 ग्राम बराबर 100 डेसीग्राम होता है। सॉरी, 1 डेसीग्राम बराबर कितना होता है? 100 मिलीग्राम के बराबर होता है। प्लस अब कह रहा है 7 सेंटीग्राम, तो 7 गुणे 10 करेंगे, क्योंकि एक सेंटीग्राम बराबर दस मिलीग्राम होता है। अब टोटल योग कर लीजिए। देखिए एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम होता है, एक डेसीग्राम में सौ मिलीग्राम होता है और एक सेंटीग्राम में दस मिलीग्राम होता है। तो टोटल तीन हज़ार आया ऊपर वाला, ये आया तीन हज़ार के बाद पाँच सौ और नीचे वाला सत्तर, कितना टोटल हुआ? तीन हज़ार पाँच सौ सत्तर क्या आ जाएगा, यानी पैंतीस सौ सत्तर मिलीग्राम में आएगा। तो पैंतीस सौ सत्तर मिलीग्राम पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट होता है, थोड़ी थोड़ी चीज़ें दोस्तों, ठीक है, हमें यहाँ पे नॉलेज और ध्यान रखना होता है। अब चौबीस इंच को मिलीमीटर में बदलना है, सभी लोग कमेंट करेंगे। जी हाँ, अगर आप लोगों से आता है तो फीडबैक जरूर करें कमेंट के माध्यम से। कोशिश करें दोस्तों, क्योंकि कोशिश करने वाले कभी हार नहीं होती। कोशिश करें, जितना ज़्यादा कोशिश करेंगे, अपने लिए कोशिश करें, अपने सिलेक्शन के लिए, अपने टीटी एग्जाम क्रैक करने के लिए कोशिश करें, प्रैक्टिस करें। जी हाँ, कोशिश जारी रखिए। चौबीस इंच को मिलीमीटर बदलना है। पहली बात तो एक इंच में ये जान लीजिए, एक इंच में दोस्तों पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर होते हैं, इसलिए चौबीस इंच में कितने मिलीमीटर होंगे, तो चौबीस गुणे पच्चीस दशमलव चार कर देंगे, और दशमलव का गुणा भाग तो आपसे बनता ही होगा, ठीक है। पच्चीस गुणे चौबीस गुणे पच्चीस दशमलव चार कर लीजिए, कितना आंसर आ जाएगा? आंसर सभी लोग कमेंट करें, इतना गुणा करें फटाफट। देखिए maths की क्लास किसी भी क्लास को अटेंड करें, कोई भी चैनल हो, कभी भी बुक लेकर बैठें, अगर maths को आपको पढ़ना है तो पेन और कागज़ में लिखकर ही पढ़ें दोस्तों। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, पच्चीस, सॉरी यहाँ पे क्या है, चौबीस गुणे करेंगे, यहाँ पे क्या है, चौबीस गुणे करेंगे, चौबीस गुणे पच्चीस दशमलव चार करेंगे, सभी लोग करेंगे, चौबीस गुणे पच्चीस दशमलव चार करना है, चौबीस गुणे पच्चीस दशमलव चार करेंगे, क्योंकि चौबीस इंच का निकालना है और एक इंच में पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर होता है, तो चौबीस इंच में कितना हो जाएगा, चौबीस गुणे पच्चीस दशमलव चार कर लीजिए, आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा छः सौ नौ दशमलव छः मिलीमीटर आ जाएगा। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, एक होता है प्लस, एक होता है माइनस, एक होता है गुणा, एक होता है भाग। ये चार संक्रिया जिससे जान लिया ganit से पार हो जाएगा, ganit से प्यार करने लगेगा। अगला प्रश्न है, बयालीस दशमलव सात दो पाँच सात चार हेक्टोमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है। ध्यान दीजिए कैसे बदलेंगे, कैसे बदलेंगे दोस्तों, एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, एक हेक्टोमीटर बराबर कितना होता है, सौ मीटर होता है। एक हेक्टोमीटर बराबर सौ मीटर होता है।
तो बयालीस दशमलव सात दो पाँच सात चार हेक्टोमीटर बराबर कितने मीटर में होगा? तो इस पे क्या करेंगे, इसको गुणे सौ कर देंगे तो पहले हमारा मीटर में निकल आएगा। इतना गुणा करेंगे हमारा मीटर, क्योंकि एक हेक्टोमीटर बराबर सौ मीटर होता है, तो इतने हेक्टोमीटर बराबर सौ में गुणा कर देंगे तो हमारी वैल्यू मीटर में निकल आएगी। इतना गुणा कीजिए। अब देखिए दो संख्या है तो दशमलव को हम यहाँ पे करके यहाँ कर देंगे, यानी बयालीस बहत्तर दशमलव पाँच चार आ जाएगा। क्या आ जाएगा? बयालीस बहत्तर दशमलव पाँच चार। ये क्या आएगा? मीटर में आ गया। अब मीटर के बाद क्या करना है आपको, प्रश्न क्या कर रहा है, सेंटीमीटर में बदलना है। मीटर कितना आ गया? बयालीस बहत्तर दशमलव, यहाँ पर नोट कर लीजिए, बयालीस बहत्तर दशमलव बयालीस दशमलव पाँच सात चार आ गया। अब इसके बाद कह रहा है सेंटीमीटर बदलना है, तो एक मीटर बराबर कितना होता है, सभी लोग बताएं। एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है, ठीक है। अब क्या करेंगे, सौ होता है तो इसमें भी सौ का गुणा करेंगे तो हमारी वैल्यू सेंटीमीटर में आ जाएगी। और जब सौ का गुणा करेंगे तो ये दशमलव फिर इधर पीछे आ जाएगा, यहाँ पे लग जाएगा, अर्थात बयालीस बहत्तर संतावन दशमलव चार आ जाएगा। किस ऑप्शन में दिया? बयालीस बहत्तर संतावन दशमलव चार। दूसरा ऑप्शन देखेंगे दोस्तों, सही हो जाएगा। I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें अपने परिवार, शिक्षकों के परिवार, टीचर्स फैमिली, ये आपका अपना परिवार है दोस्तों, ठीक है। और I hope सभी प्यारे मित्र वीडियो को लाइक अवश्य कर लिया होगा। चलिए देख लेते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। तीन दशमलव आठ आठ एकड़ को हेक्टेयर में बदलना है। ध्यानपूर्वक देखिए, गणित बहुत ही आसान, नॉर्मल लगाना है, कोई भाग दौड़ वाला क्वेश्चन नहीं होता। आसान से करिए, आसान से यहाँ पे करेंगे तो एग्जाम में आप जल्दी कर पाएंगे। तीन दशमलव आठ आठ एकड़, देखिए पहली बात है कि एक एकड़ में, एक एकड़ में दोस्तों कितने हेक्टेयर होते हैं? जीरो दशमलव चार जीरो पाँच हेक्टेयर होते हैं। इसलिए तीन दशमलव आठ आठ एकड़ में कितने हेक्टेयर होंगे? तो तीन दशमलव आठ आठ गुणे जीरो दशमलव चार जीरो पाँच कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। I hope आपने कर दिया होगा, बहुत अच्छी बात है। फिर कर दिया दोस्तों, आंसर कितना आ रहा है कमेंट कीजिए। आंसर कितना आ रहा है? एक दशमलव पाँच सात एक चार। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों। अगर देखिए दशमलव का गुणा भाग नहीं बन रहा तो हमारी क्लास डेली अटेंड कीजिए, जाइए प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, कंसेप्ट वाली क्लास हो चुकी है ऑलरेडी, कंसेप्ट वाली क्लास जरूर देखेगा। इसलिए बोल रहे हैं क्लासेस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिले।
अगला प्रश्न है साथियों, यदि एक फीट में तीस दशमलव चार सेंटीमीटर के बराबर होता है, ध्यान दीजिए एक फीट अगर आपका तीस दशमलव चार सेंटीमीटर के बराबर है तब एक वर्ग फीट लगभग कितने वर्ग सेंटीमीटर के बराबर होगा। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एक फीट बराबर तीस दशमलव चार सेंटीमीटर, एक वर्ग फीट, एक वर्ग फीट बराबर तीस दशमलव चार स्क्वायर वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा। यानी तीस दशमलव चार का स्क्वायर कीजिए, कितना आ रहा है, सभी लोग कमेंट करें कितना आ रहा है। बहुत ही आसान है, हमें इसका स्क्वायर कर देना था, आंसर आना था। अगर आपको हमें ये क्लास आपने देखा होगा, इसके बाद एक क्वेश्चन आएगा इस टाइप का, तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, इंच फुट कुछ नहीं करना है, सीधा सीधा हमें इसका स्क्वायर कर देना, क्योंकि एक वर्ग फीट पूछा जा रहा है। वर्ग फीट क्या होता है, स्क्वायर में होता है, तो तीस दशमलव चार का स्क्वायर कर देना है। तीस का स्क्वायर सभी लोग जानते हैं नौ सौ के होता है, और चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, ठीक है। यानी कितना आ गया, सभी लोग समथिंग बता रहा हूं, तो आंसर आपका कितना आ जाएगा, बानवे चार दशमलव एक छः, क्योंकि चार चौक सोलह होता है और चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस हो जाएगा क्योंकि वर्ग है, तो नौ सौ चौबीस दशमलव एक छः। देखिए डायरेक्टली हमें कर सोच सकते हैं, अगर तीस है, तीस के बाद दशमलव है, तीस का गुणा तीस से करते हैं नौ सौ आ जाएगा, नौ सौ के बाद ही दशमलव लगेगा। अब देखिए किसी संख्या में नौ सौ के बाद क्या दशमलव लगा हुआ है हम देखते हैं, पहले ही में लगा है, तो ये लॉजिकल होता है। जितना ज़्यादा गणित सीखेंगे उतना ज़्यादा आप लोग अच्छे और आसान तरीके से कर पाएंगे, ठीक है। तो एक लॉजिकल पॉइंट होता है। देखिए पूरे क्वेश्चन को अगर अंत तक लगाएंगे तो समय लगता है, हमें कि कुछ ऑप्शन भी देखते चलना है, लॉजिकल क्वेश्चन भी, आपका क्वेश्चन का हल भी करते चलना है। अब देखते हैं अगला प्रश्न, <clears throat> kilometre लगभग कितने मील के बराबर होता है। जो आपका किलोमीटर है, मान लीजिए एक किलोमीटर है, कितने मील के बराबर होगा। मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे मित्रों, मेरे भाभी अध्यापक अध्यापिकाओं, एक बार ध्यान दीजिएगा, सभी जानते हैं कि एक मील बराबर एक दशमलव छः एक किलोमीटर होता है। एक मील बराबर एक दशमलव छः एक किलोमीटर होता है।
यहाँ पर देखिए आठ दिया गया था, ठीक है, आठ किलोमीटर लगभग कितने मील के बराबर होगा, यहाँ पर ये दिया गया था, ठीक है, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है क्योंकि क्वेश्चन बन ही नहीं रहा, किलोमीटर लगभग कितने मील के बराबर, कितने किलोमीटर, तो यहाँ पर आठ किलोमीटर क्वेश्चन में था, ठीक है। तो आठ किलोमीटर लगभग कितने मील के बराबर होता है, तो एक मील बराबर एक दशमलव छः एक किलोमीटर होता है, अर्थात तो आठ किलोमीटर बराबर क्या आ जाएगा, एक बटे एक दशमलव छः एक गुणे आठ आ जाएगा। अब इसका आपने सॉल्व कर लेंगे, कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे, सभी लोग कमेंट करें, कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे, कमेंट करके ज़रूर बताएं कितना आ जाएगा। लगभग दोस्तों आपके पाँच मील के आसपास आएगा। <clears throat> Comment कर सकते हैं, भाग कर सकते हैं। एक चीज़ और बता देता हूँ, एक बटे एक दशमलव छः एक आया था, टाइम लगेगा थोड़ा, ठीक है। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, आठ दशमलव के बाद दो जीरो है, तो हम क्या लिख सकते हैं, डायरेक्टली एक सौ इकसठ लिख देंगे, ऊपर आठ गुणे सौ कर देंगे, यानी आठ सौ में एक सौ एक सौ इकसठ का भाग देना है। तो आठ सौ लिखिए, एक सौ इकसठ करिए, एक सौ इकसठ में पाँच का गुणा कीजिए, पाँच कम पाँच, पाँच छः का तीस, पाँच कम पाँच, तीन आठ, लगभग आठ सौ पाँच आ रहा है, इसीलिए मैंने बोला था लगभग पाँच मील, ठीक है। तो कुछ लॉजिकल पॉइंट भी आप लोग लगा सकते हैं, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों, ये मॉक क्वेश्चन है और let's crack for teacher eligibility exam with Jaiswal sir. एक किलोमीटर, दो हेक्टोमीटर, तीन मीटर को किलोमीटर में व्यक्त कीजिए, कितने किलोमीटर आएगा। चार ऑप्शन है और ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसका आंसर हम कल बताएंगे। एक किलोमीटर, दो हेक्टोमीटर, तीन मीटर को किलोमीटर में व्यक्त कीजिए। सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे, जिनका सपना अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना। तो दोस्तों ये क्लास ये सेशन कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, और ऐसी क्लासेस बेस्ट तैयारी के लिए चैनल को फॉलो करते रहिए, विजिट करते रहिए। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पर। धन्यवाद सभी का।